Hey everyone, this is Ram Bishnoi and you are watching Geography Guru. आज हम एक और कहानी पढ़ने वाले हैं, यानी कि एक और चैप्टर डिस्कस करने वाले हैं। आज का हमारा चैप्टर रहेगा The Little Girl, जो कि बहुत ही अच्छा प्यारा सा एक इमोशनल चैप्टर है। आपके क्लास में या फिर आपके स्कूल में एक टीचर कम से कम ऐसा ज़रूर होगा जो आपको बात बात पे टोकता है। ये लड़की सीधे बैठ, बिना बात की क्यों हंस रहे हो, आपकी शर्ट बाहर कैसे, आज लेट कैसे आए, कल अपने पेरेंट्स को बुला के लेके आना, ऐसी हैंड राइटिंग करते हैं, इतनी कटिंग्स करते हो, फेल कर दूंगी मैं आपको, असेसमेंट में कुछ नहीं मिलने वाला, आपका कभी कुछ नहीं हो सकता, रेड सर्कल कर देते हैं, एक छोटी सी बात के ऊपर आपका एक मार्क्स काट लेते हैं। आपको लगता है ये टीचर खड़ूस है, ये टीचर इसको बच्चों से बिल्कुल प्यार ही नहीं है। आप उसका नाम रख देते हो, उसका नाम होता वेक्टर रख दिया आपने, वायरस रख दिया, पीछे से मजाक उड़ाते हो। लेकिन पता है वही टीचर जब आप थोड़े से उदास दिखाई देते हो तो वो पास आके पूछता है कि बच्चा सब कुछ ठीक तो है, आज अपसेट क्यों लग रहे हो, आज चुप चुप क्यों बैठे हो। जब आप एग्जाम देने बैठते हो, आपकी पेंसिल नीचे गिर जाती है तो वही टीचर उठा करके चुपचाप आपके बेंच के ऊपर रख देता है। शीट, आंसर शीट देने के लिए आपके पास पहुंच जाता ताकि आप डिस्टर्ब ना हो। लेकिन उस वक्त शायद आपको समझ में नहीं आता। आपको ये समझ में आएगा जब आप स्कूल से पास आउट हो जाओगे, तब आपको लगेगा कि हाँ वो टीचर अच्छा था या अच्छी थी। घर में भी ऐसा होता है। हमारी जो ये मिडिल क्लास या लोअर मिडिल क्लास फैमिलीज होती है, उसमें जो पापा होते हैं, फादर होते हैं, वो कभी भी हमें 12 बजे बर्थडे विश नहीं करते हैं, कभी भी वो अपनी मैरिज एनिवर्सरी को सेलिब्रेट नहीं करते हैं, शर्माते हैं। इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि वो आपसे प्यार नहीं करते हैं, बहुत प्यार करते हैं। जब वो रात को सोते हैं आपके बारे में सोचते हैं, जब सुबह उठते हैं सबसे पहले वो आपका चेहरा देखते हैं। जब वो शाम को थक जाते हैं काम से, तब वो थोड़ा सा और जोर लगाते हैं कि मैं बच्चों के लिए कुछ कर रहा हूँ, मेरे बच्चे कामयाब होने वाले हैं, मेरा बच्चा नाइन्थ क्लास में हो गया, थोड़े ही दिनों की बात हो रहा है। उनको एक्सप्रेस करना नहीं आता, प्यार करते हैं बट उन्हें पता नहीं कि how to say I love you, how to say रात को 12 बजे कैसे कहा जाए हैप्पी बर्थडे, कैसे अपनी वाइफ को कहा जाए कि इतने सालों के बाद भी आई लव यू। एक्सप्रेस करना नहीं आता। इसका मतलब ये नहीं कि उन्हें प्यार नहीं है आपसे, बहुत प्यार है। ऐसी कुछ कहानी The Little Girl की है। यहाँ पर भी एक छोटी सी लड़की है और उसके पापा है। तो कहानी में क्या होता है, सबसे पहले हमें Summary को पढ़ना है, Summary को समझना है, उसके बाद हम बात करेंगे the most important questions of the chapter. Let's begin. चलिए देखते हैं क्या है इस चैप्टर में। Summary जो है उसमें केजिया की बात करेंगे। केजिया एक छोटी सी लड़की है। Kezia was a little girl who lived with her mother, father and grandmother. यानी कि केजिया का एक छोटा सा परिवार है, उसमें उसकी मम्मी है, पापा है, दादी माँ है और केजिया खुद है।
She was afraid of her father and used to avoid him. वो अपने फादर से बहुत डरती है क्योंकि उसे लगता है कि उसके फादर वो अमरीश पुरी है, खड़ूस से लगते हैं उसे। And used to avoid him, उसे वो बचने की कोशिश करती है कि जब भी उसके पापा इधर आए तो वो कहीं और कोने में, अगर वो उनके पापा उस कोने में तो वो दूसरे कोने में, और वो दूसरे कोने में तो वो तीसरे कोने में, यानी कि उनको अवॉइड करती है। She used to feel relieved on seeing her father go to his office. जब उसके पापा ऑफिस चले जाते हैं तो मन ही मन सोचती है कि अच्छा हुआ पीछा छूटा, उसे आज़ादी फील होती है, यानी इतना ज़्यादा वो अपने पापा से डरती है। Kezia was so afraid to her father that she stammered in front of him, कि वो अपने फादर से इतना डरती है कि उनके सामने हकलाने लगती है। जब उसके पापा पूछते हैं कि बेटा इधर आओ, आज आपने क्या पढ़ा, तो बोलते हैं पा, पापा, यानी कि वो सीधा वर्ड है वो नहीं बोल पाती। क्यों नहीं बोल पाती? क्योंकि वो डरती है। अब डरती क्यों है? क्योंकि उसके जो पापा है वो हमेशा थोड़ी लाउडली बोलते हैं, he used to speak loudly, और ऑर्डर देते रहते हैं, केजिया इधर आओ, केजिया तुमने होमवर्क किया नहीं किया, यहाँ आओ, कप लेके जाओ, चाय लेके आओ, ये बिस्तर क्यों बिखरा हुआ है, लाइक that. उसे लगता है जब भी बुलाएंगे डांटने वाले हैं। So she used to afraid, she was afraid of her father, वो अपने फादर से डरती है। He appeared to her as harsh, rude, critical human beings, और उन्हें लगता है कि उसके पापा है वो बिल्कुल विलेन की तरह है, अमरीश पुरी की तरह है, बिल्कुल कठोर से रहते हैं, कभी हंसते नहीं हैं, हमेशा डांटते रहते हैं। Her grandmother wanted her to understand her parents better. उसकी जो दादी माँ बहुत प्यार करती है केजिया से और वो चाहती है कि वो अपने पेरेंट्स को अच्छे से समझे। And would ask her to go to the drawing room to chat with her parents, और उसे बार बार कहते हैं कि ड्राइंग रूम में अपने मम्मी पापा के साथ बैठो, थोड़ा सा उनके साथ बातें करो। But she found them indifferent towards her, लेकिन उसे लगता है कि उसके पेरेंट्स को बिल्कुल परवाह ही नहीं है उनकी। उसे लगता है कि उसे तो इंटरनेट से डाउनलोड किया गया है, कभी-कभी उसे लगता है कि मैं तो इनको मेले में मिली हूँ। उसे ऐसे लगता है कि उसके पेरेंट्स है उसकी तरफ ध्यान ही नहीं दे रहे, क्योंकि उसके पापा वो केवल संडे को फ्री होते हैं। जब फ्री होते हैं तो सोफे के ऊपर लेटे होते हैं, बस खराटे लेते रहते हैं। उसकी मदर को पढ़ने से ही फुर्सत नहीं है, वो कोई ना कोई मैगजीन उठाए रहते हैं। तो केजिया को ऐसा लगता है कि उसके पेरेंट्स से वो उसकी केयर नहीं करते हैं। एक दिन, one evening, she saw Mister McDonald playing with his five children. एक दिन उसने देखा अपना पड़ोसी, पड़ोसी का नाम है मैकडोनाल्ड, वो अपने पांच बच्चों के साथ, पांच जो उसके बच्चे हैं उनके साथ लाफिंग, एंजॉइंग विद दम, उनके साथ खेल रहे थे, उनके साथ मज़े कर रहे थे। This convinced Kezia that all fathers are not alike. और केजिया को लगा कि सभी पापा एक जैसे नहीं होते, कुछ अच्छे पापा भी होते हैं। Someone are loving and caring like Mister McDonald. उसे लगता है कुछ ऐसे अच्छे होते हैं, केयरिंग होते हैं, लविंग होते हैं, जैसे कि उसका पड़ोसी है।
And some are cruel like her father, कुछ अमरीश पुरी होते हैं जैसे कि उसके पापा। लेकिन उसका जो ये एटीट्यूड था अपने पेरेंट्स को लेकर के, स्पेशली अपने फादर को लेकर के, वो चेंज हो जाता है। चेंज कैसे होता है कि but soon her attitude towards her father also changed, change हो गया। एक दिन ऐसा ही कुछ होता है। One day her mother had to be taken to the hospital. एक दिन उसके मदर को हॉस्पिटल ले जाया जाता है। And her grandmother accompanied her, और उसकी ग्रैंड मदर उनके साथ जाती है। Kezia was left alone in the house with the cook, और केजिया घर में अकेली रह जाती है, कुक भी घर पर होता है। The day was fine, दिन में तो कुछ नहीं होता, इट्स ओके, टीवी देख लिया, कार्टून देख लिए, छोटा भीम देख लिया, टाइम पास हो गया। But the night was a different issue, लेकिन रात को थोड़ा सा इश्यू डिफरेंट होता है। आपने भी देखा होगा जब मामा कहीं चली जाती है, नाइट होती है, थोड़ा सा मन कम लगता है, हमें घर खाली खाली सा लगता है, चाहे सारे ही हों। So but the night was a different issue for Kezia too. She woke up in the middle of the night screaming as she had a horrible nightmare. रात को वो एकदम से उठ जाती है नींद से, चिल्लाती है। क्यों? क्योंकि उसने एक डरावना सपना देखा था और डरावने सपने के बाद वो चिल्ला करके उठ जाती है। She was weeping out of fear, और वो डर के मारे रोने लगती है। When she opened her eyes she saw her father beside her bed. और जब उसने आंखें खोली, क्योंकि डर के मारे उसने आंखें बंद कर ली थी, तो उसने देखा उसके पापा उसके पास थे। He carried her to his bedroom, वो उनको अपने बेडरूम में ले जाते हैं, and made her warm and comfortable to his bed. उन्हें अपने बेड के ऊपर सुलाते हैं, उसको कंफर्टेबल फील करवाते हैं। Father told her to rub her feet with his legs, और फादर उसे कहते हैं कि वो अप-, उसके जो फीट हैं उसके लेग्स के साथ रब करें, एंड सेट देम वार्म, और उसे गर्म रखें। She felt very safe and comfortable with them. वो अपने पापा के साथ पहली बार सेफ कंफर्टेबल फील कर रही थी। It was then she realise that her father was not a giant after all. और तब उसे पता चलता है कि उसके पापा वास्तव में अमरीश पुरी नहीं है जैसा कि दिखते हैं, वो भी अच्छे हैं। She could also sense that he loved and cared for her in his own way. और उसे ये भी पता चलता है कि उसका केयर करने का, प्यार करने का एक अपना तरीका है। She realise that he had to work the whole day to provide for his family and was too tired by evening to play with her. और वो रियलाइज़ करती है उस दिन कि उसके पापा उसे प्यार करते हैं, पूरे प्यार को प्यार करते हैं, इसलिए वो पूरा दिन काम करते हैं, शाम को इतनी ज़्यादा थक जाते हैं कि उसके साथ खेल नहीं पाते, प्यार करते हैं, एक्सप्रेस नहीं कर पाते। तो ये थी कहानी केजिया की, The Little Girl, कि कैसे वो अपने फादर के बारे में पहले सोचती है, उसके बाद कैसे उसके व्यूज़ चेंज हो जाते हैं।
अब हम बात करेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की जो इस चैप्टर से हमें करने हैं, ज़्यादा नहीं बनने वाले। जो हमारा फर्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा जिसको हमें अच्छे से डिस्कस करना है, यानी कि अच्छे से प्रिपेयर करना है, वो है why did Kezia stammer in front of her father. अपने फादर के सामने वो अटक कर बोलती है, क्यों? Kezia's father always scolded her. Kezia के फादर हमेशा उसको डांटते रहते and never spoke to her in loving manner, कभी भी उससे प्यार से बात नहीं करते। So Kezia stammered in front of her father because she was afraid of him. और केजिया इसलिए अपने फादर के सामने स्टेमर करती है, हकलाती है, क्योंकि वो अपने फादर से डरती है and found it difficult to speak in front of him, इसलिए वो उनके सामने बोल नहीं पाती है। ओके, तो आप सिंपल लैंग्वेज में लिख सकते हो Kezia's father was used to scold her and never spoke her in loving tone and that's why she was afraid from her father and was unable to speak. Okay, तो आप अपनी लैंग्वेज में भी इसको लिख सकते हो कि वो क्यों उनके सामने हकलाती थी। सेकंड जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस रहेगा इस चैप्टर में से, वो क्वेश्चन रहेगा हमारा why was Kezia afraid of her father. Kezia अपने फादर से डरती क्यों है? Kezia was a little sensitive girl, छोटी सी सेंसिटिव गर्ल है। Her father was a aggressive nature के हैं एंड ऑलवेज स्पोक लाउडली, हमेशा जोर से बोलते हैं और अग्रेसिव नेचर है। ही ऑलवेज स्कोल्डेड हर, और छोटी छोटी बात के लिए उसको डांटा जाता है। Okay, he always scolded her, he use to beat her sometimes, कई बार उसे पिटाई भी कर देते हैं। Even when she had accepted her mistake, जब वो अपनी गलतियां स्वीकार कर लेती है, एक्सेप्ट कर लेती है, तब भी उसको पीटा जाता है। He never played with her, और वो उनके साथ कभी नहीं खेलते हैं, उसके पापा केजिया के साथ कभी नहीं खेलते हैं। This made her afraid of her father, इन सब के कारण वो अपने फादर से, अपने पापा से डरती है। अब यहाँ पे पीटा कब गया था ये भी चैप्टर में बताया गया। एक बार ऐसा होता है कि केजिया अपने पापा को बर्थडे पे एक पिन कुशन देने की सोचती है, भाई तकिया देने की सोचती है। अब तकिया बना लिया बड़ा अच्छा सा, लेकिन उसके अंदर क्या भरा जाए उसको कुछ सोचा नहीं। उसने इधर उधर सर्च किया, उसे पेपर मिले, बना डाला। अब उसी दिन फादर उसके जब पापा तैयार हो रहे थे, उनको कोई स्पीच देनी थी, उनको पेपर नहीं मिल रहे थे। अब पता पेपर कहाँ थे? पेपर तो तकिए में जा चुके थे। बस पिटाई तो होनी थी। ऐसे आपकी भी बहुत बार पिटाई हुई होगी, सबकी होती है, मेरी भी हुई है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, थर्ड क्वेश्चन, ये हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट में रहेगा। Do you think that Kezia's father was love was love her? क्या आपको लगता है कि उसके फादर हैं उससे प्यार करते थे केजिया से?
Kezia's father had a loving heart. No doubt Kezia के फादर के पास भी लविंग हार्ट था। In spite of his formidable character and strict lifestyle, he had in हम, uh, in him a soft loving parent sleeping. हालांकि उनका करैक्टर कुछ अलग था, उनका लाइफस्टाइल कुछ अलग था, लेकिन फिर भी उनके मन में एक पेरेंट का प्यार था। Whether he was not aware of it और he never had a turn to pet his child. या तो उन्हें पता नहीं था या फिर उसे कभी मौका नहीं मिला था कि वो अपने प्यार को दिखा पाए। He was a loving father indeed, लेकिन वास्तव में वो भी एक केयरिंग फादर थे। ओके, तो इस टाइप का क्वेश्चन आ सकता है कि क्या आपको क्या लगता है, तो वहाँ पे अपने, अपने ओपिनियन लिखने हैं। चैप्टर में ऐसा कुछ नहीं बताया गया, तो हमें लास्ट जो इंसिडेंट है उसके बेस पर हम लिखेंगे कि no doubt he was a loving and caring father, although he didn't know how to express his love. उन्हें पता नहीं था कि उसको लव को एक्सप्रेस कैसे किया जाता है। And he was too busy also, वो काफ़ी ज़्यादा बिजी भी रहते थे। ओके, नेक्स्ट जो फोर्थ क्वेश्चन बनेगा मोस्ट इंपॉर्टेंट में जो हमें इस चैप्टर से करना है वो रहेगा how did Kezia's negative attitude towards her father change. ये आपका लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन में भी आ सकता है, तो थोड़ा सा मैंने लेंथी लिखा है। केजिया का जो नेगेटिव एटीट्यूड था अपने फादर को लेकर के, जिनको खड़ूस मानती थी, वो कैसे चेंज हुआ? When her mother was hospitalised, her grandmother went to stay with her. जब उसके मदर को हॉस्पिटल में एडमिट किया जाता है तो उनकी दादी माँ को भी जाना पड़ता है। Kezia used to sleep alone at night. Kezia रात को अकेली सोया करती थी। She was so scared that she started shouting at night. लेकिन उस रात को इतनी डर गई कि वो रोने लग गई, चिल्लाने लग गई। She had nightmares and trembled a lot with fear. उसे एक बुरे डरावने सपने आते हैं और वो कांपने लगती है। Then her father came to her room and took her into his arms to comfort her. तब उसके फादर आते हैं, उसके रूम में आते हैं और उसे अपने साथ ले जाते हैं प्यार से अपने बेडरूम में। She felt secure with her father near her. वो अपने फादर को अपने पास पाके सिक्योर फील करती है। Then she realise that her father was busy with work and had no time to play. तब उसे रियलाइज होता है कि उसके फादर हैं वो उतने भी स्ट्रिक्ट नहीं है, वो अपने काम में बिजी रहते हैं and had no time to play. She even realise that her father loved her but has had the art of has not had the art of expressing it. तब उसे ये भी रियलाइज होता है कि उसके फादर है उससे प्यार तो करते हैं लेकिन उनके पास ये तरीका नहीं है, मेथड नहीं है, वो एक्सप्रेस नहीं कर पाते हैं कि वो कितना प्यार करते हैं। Thus her attitude towards her father changed from negative to positive. इसलिए उसका एटीट्यूड है इस इंसिडेंट के बाद बिल्कुल चेंज हो जाता है। तो ये रहेंगे हमारे फोर मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस चैप्टर से रिलेटेड।
तो ये था हमारा आज का चैप्टर The Little Girl. उम्मीद करता हूँ पूरी कहानी, पूरी स्टोरी, पूरा चैप्टर आपको समझ में आया होगा और क्वेश्चंस भी आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अगर आपको ये वीडियो, ये एपिसोड अच्छा लगा तो इस एपिसोड और इस वीडियो को लाइक करना और शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you, bye bye, have a nice day.